Hello friends, welcome to my channel step by step gardening. Friends, मेरे garden में naagchampa के flowers इतनी खूबसूरती से खिले हैं ना, बहुत ज़्यादा प्यारे लग रहे थे। हर वक्त इसी पे नज़र जा रही थी, तो मैंने सोचा अपने दोस्तों से भी इसकी वीडियो शेयर कर दूं कि naagchampa के flowers कितने ज़्यादा खूबसूरत होते हैं। जिसके garden में ऐड है वो तो इसका लुत्फ़ उठा ही रहा होगा, लेकिन जिसके garden में नहीं है वो भी फटाफट इस प्लांट को अपने garden में ऐड कर ले। इसका प्रोपोगेशन भी बहुत आसान है, ईजी टू ग्रो है, ईजी टू मेंटेन है। तो अगर आपके पास है तो अच्छी बात है, अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे नर्सरी से परचेज़ करने ना जाए, ऐसे आपके पैसे वेस्ट होंगे। आपको अगर ये प्लांट कहीं भी दिखता है तो इसकी एक ब्रांच ला के लगाएंगे ना तो बहुत आसानी से वो आपके garden में फ्री ऑफ कॉस्ट ऐड होने वाला है। मैंने खुद इतने बिग साइज़ के प्लांट को अपने garden में कटिंग से ग्रो किया है। सिंगल एक ब्रांच लेके आई थी और वही ब्रांच ग्रो हो गई कुछ टाइम में, और अब मेरे garden में इस प्लांट की ग्रोथ देखिए, फ्लावरिंग देखिए। देखिए हर एक ब्रांच में बंचेज में फूल खिल के आए हैं जो कि एकदम मन को खुश कर। मैं इसकी ग्रोथ दिखा रही हूँ, देखिएगा। ये देखिए कितनी ज़्यादा हाइट है ना, ऊपर इसके टॉप पे ही फ्लावर्स खिलते हैं। साथ में इसकी जो हाइट है बहुत ज़्यादा हो गई है, ग्रोथ बहुत अच्छी है। और एक देखिए ये वाला जो ब्रांच थिक वाला ब्रांच है, इसे तो मैंने कटिंग से ग्रो किया था, लेकिन लास्ट ईयर मैंने नवंबर दिसंबर में इसकी कटिंग कर दी थी और जो कटिंग से ब्रांच निकले थे उनको मैंने इसी पॉट में लगा दिया था ताकि वो और बुशी लुक में आ जाए। तो देखिए फोर ब्रांचेज लगाई थी और उसमें से ये ब्रांच देख सकते हैं लग गई है। यहाँ से जो ब्रांच देखते हैं ये लग गई है, लेकिन दो ब्रांच फेल हो गई है। तो इस तरह से आप कहीं से कटिंग लाते हैं ना तो तीन चार ब्रांच एक साथ लगाएंगे तो एक दो ब्रांच तो हंड्रेड परसेंट ग्रो हो ही जाती है। तो आप देख सकते हैं दो और प्लांट मेरे पास तैयार हो गए, साथ में जो फर्स्ट टाइम लगाया था कटिंग से वो भी है। तो मतलब रिजल्ट आपके सामने है कि ये प्लांट कटिंग से ग्रो हो जाता है। मैंने खुद इसे कटिंग से ग्रो किया है। तो फ्रेंड इसके flowers तो खूबसूरत होते ही हैं ना, इसका जो लीफ का डिज़ाइन होता है ना बिल्कुल नाग के फन जैसा होता है, देख सकते हैं आप लोग। और बहुत ही ज़्यादा ग्रीनरी देता है, डार्क ग्रीन कलर की लीव्स होती है, अच्छी सी ग्रीनरी देता है। देख सकते हैं ना कितना ज़्यादा ग्रीनरी दे रहा है। एक तो ये इतनी अच्छी ग्रीनरी देगा, साथ में जब इसके बंचेज में फूल खिलेंगे ना, बस आपके garden की खूबसूरती बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। इसकी हाइट इतनी ज़्यादा हो गई है कि मेरे को कैमरे में कैप्चर करने में भी प्रॉब्लम हो रही है। देखिए कितना ऊपर जाके ये फ्लावरिंग कर रहा है, मतलब इसकी ग्रोथ बहुत तेज़ी से हो रही है। ये देखिए पूरा बंच बना हुआ है। बैक साइड में देखिए जितनी भी ब्रांचेज है ना, हर ब्रांच में ढेर सारी कलियां बन रही है। अभी इसमें फूल खिलने बाकी है, तो कुछ flowers खिल चुके हैं, कुछ खिल रहे हैं, तो ये भी बिग साइज़ का बंच बन जाएगा। इसमें भी यही है, देखिए इतनी सारी कलियां खिलनी बाकी है। मतलब जो naagchampa का फूल होता है ना, बिग साइज़ का, वाइट कलर का, बीच में इसके येलो डॉट होता है, मतलब फ्लावर का शेप भी अच्छा होता है। और जब इसका बंच बन के तैयार होता है ना तो बस फिर तो कहना ही क्या, इतना खूबसूरत होता है। तो बस आज इस प्लांट को दिखाने का यही पर्पस है कि एक तो ये हैवी ब्लूमिंग करता है, ऊपर से इसके फ्लावर्स बहुत ज़्यादा खूबसूरत होते हैं, बंचेज़ में होते हैं, साथ में इस प्लांट से बहुत ज़्यादा ग्रीनरी आती है आपके गार्डन में। उसके बाद ये एवरग्रीन perennialplant है, पूरे साल आपके गार्डन में बना रहता है, फ्लावरिंग सीजन में फ्लावर्स देता है और जब फ्लावर सीजन नहीं होता यानी कि विंटर सीजन में भी आपके गार्डन में बना रहता है। इसके लीव्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत होते हैं, ग्रीनरी भी घेरते हैं, तो बहुत अच्छा प्लांट है। अगर आप प्लांट लवर हैं, नेचर लवर हैं और gardening आपका hobby है, gardening आपको पसंद है, तो आप इस naagchampa के प्लांट को अपने गार्डन में फटाफट ऐड कर लीजिए ताकि आपके गार्डन में आकर ये आपके गार्डन की खूबसूरती बढ़ा सके। देखिए कितना खूबसूरत है ना। कई एक बार जब इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट होती है ना तो पूरे समर लंबे समय तक ये फ्लावर्स देता रहता है, फ्लावर्स इसमें खिलते रहते हैं और कलियाँ साइड में बनती रहती है। तो काफ़ी दिनों से इसमें फ्लावरिंग हो रही है। जैसे देखिए कुछ ब्रांचेज में फ्लावरिंग हो गई है, अब ये वाला ब्रांच देखिए अभी इसमें बर्ड्स बन रहे हैं, मतलब जब ये वाला फ्लावर स्पेंट हो जाएगा तो इसमें खिल जाएगा। यहाँ से देखिए ये वाली ब्रांचेज में कलियाँ बनेंगी, यहाँ पर कलियाँ बनेंगी और देखिए एक तो लंबी सी स्टेम बन के बंच बन चुका है ना, साथ में यहाँ से न्यू ब्रांच बन रही है। ये दिखा रही मैं आपको, ये देखिए यहाँ से न्यू ब्रांच बन रही, हर एक ब्रांच में ऐसी ही है। यहाँ पर भी न्यू ब्रांच बन रही है। और इस वाले में मैं आपको दिखाऊं, देखिए एक ब्रांच ये देख रहे हैं आप और दूसरी ब्रांच ये है, मतलब बहुत तेज़ी से ये समर में ग्रोथ करता है, न्यू न्यू ब्रांचेस बनाता है, काफ़ी तेज़ी से टॉल हाइट का हो जाता है और फूल खिलते रहते हैं। जितने भी आपको बंचेस दिख रहे हैं हर एक ब्रांच पे न्यू न्यू ग्रोथ हो रही है, मतलब नई ब्रांच बनेगी तो जब ये फ्लावर स्पेंट होंगे तब तक नई कलियां तैयार रहेंगी फ्लावर्स देने के लिए। तो बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, बेस्ट ऑप्शन है आपके गार्डन की खूबसूरती में चार चांद लगाने के लिए। तो आप naagchampa को फटाफट चाहे तो कटिंग से ग्रो कर लीजिए अगर आपके आसपास में कहीं है तो, और अगर नहीं है, पॉसिबल ही नहीं है इसको कटिंग से ग्रो करना क्योंकि अरेंज नहीं हो पा रहा है, तो आप इसे नर्सरी से लाइए, अपने गार्डन में ऐड कर लीजिए। बहुत ईजी टू मेंटेन है। एक बार आपके गार्डन में आके ही अपने लिए जगह बना लेगा तो कभी भी आपके गार्डन से नहीं आ जाएगा। और उसके बाद अगर आप इसकी प्रॉपर केयर करना चाहते हैं, कई Friends के कमेंट आते हैं कि हमारे प्लांट में ग्रोथ नहीं हो रही है, आपका प्लांट तो बहुत ग्रीनरी दे रहा है, अच्छी सी ग्रोथ कर रहा है, तो उसके लिए मेरे channel पे naagchampa की केयर वीडियो भी अपलोड है, naagchampa का प्रोपोगेशन का कंप्लीट वीडियो अपलोड है कि मैंने इसे प्रोपोगेट कैसे किया था, फिर इसकी प्रूनिंग की भी वीडियो अपलोड है कि मैंने इसे प्रून करके दोबारा से कैसे ग्रो किया था। naagchampa से रिलेटेड कई सारी वीडियो अपलोड है, तो आप मेरे channel पर naagchampa सर्च करके देखिएगा, सारी वीडियो खुल जाएगी। बारी बारी उन वीडियो को देखिए और इस प्लांट को प्रोपोगेट भी कीजिए, प्रूनिंग भी कीजिए, केयर भी कीजिए। आपके गार्डन में ये यूं ही हैवी ब्लूमिंग करने वाला है। तो आज इसकी केयर और जो लिक्विड fertilizer वगैरह तो फ़िलहाल मैं नहीं बता रही हूँ, वो सारी वीडियो मेरे चैनल पे अपलोड है, आप वो देखिएगा। और मुझे विश्वास है कि बहुत जल्दी आपके गार्डन में भी इस तरह से naagchampa हैवी ब्लूमिंग करने वाला है। तो बस ये थी आज की वीडियो, मेरे naagchampa के खूबसूरत फ्लावर्स, बिग साइज़ के फ्लावर, बंचेस वाले फ्लावर। अगर आपको पसंद आते हैं तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल पे naagchampa सर्च करके वो सारी वीडियो भी देखिएगा, उससे आपको इसे अपने गार्डन में ऐड करने में सपोर्ट मिलेगा। और notification के लिए बेल बटन भी प्रेस करके हमेशा के लिए मुझसे जुड़ जाइए, क्योंकि मेरे चैनल पे बहुत सारी वीडियो अपलोड हो चुकी है और आगे भी अलग-अलग टॉपिक पर वीडियो अपलोड होने वाली है, जिससे आप लोग को बहुत हेल्प मिलेगी gardening करने में। तो बस ये थी आज की वीडियो। जल्दी किसी नए टॉपिक पे मैं आप लोगों से मिलूंगी, तब तक अपना ख्याल रखिए। Bye friends, happy gardening.